नमस्कार दोस्तों, आज 11 सितंबर और 11 सितंबर को एक बार फिर से एक नए वीडियो के साथ जो कि येस बैंक पे है और तीन बड़ी अपडेट्स को लेके आया हूँ इस वीडियो पे। तीनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं। येस बैंक का दो अपडेट्स तो कल ही आए हैं जो कि मार्केट क्लोज था, तो इसका इम्पैक्ट अभी तक हम लोगों को देखने को नहीं मिला है। एक तो एक तो अपडेट बहुत अच्छी है येस बैंक के लिए, लेकिन एक अपडेट इसको किस तरह से रिएक्ट करेगी ये तो मार्केट आज ओपन होगा 11 सितंबर को तभी पता चलेगा, क्योंकि अभी प्रिडिक्ट करना काफ़ी मुश्किल होगा। वीडियो में कंटेंट ज़्यादा है क्योंकि तीन अपडेट्स को हमें कवर करना है। तो चलिए एक एक करके स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। इससे पहले मैं एक चीज़ ज़रूर कहूँगा कि हमारे चैनल पर अभी कोई न्यू विजिट कर रहे हैं तो ज़रूर से ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं इसी तरह का video regarding the stock market और स्टॉक स्पेसिफिक स्पेशली न्यूज़ जो भी रहती है स्टॉक पे वो लेके आता हूँ, और सारे कंटेंट हंड्रेड परसेंट जेन्युइन होता है तभी मैं लेके आता हूँ। अफवाहों पे या फिर आ, कोई व्यू पाने के लिए अपडेट्स अपने हिसाब से नहीं लाता हूँ। चलिए एक एक करके देखते हैं और उसके बाद जानते हैं कि इसका अपडेट, इस अपडेट का स्टॉक पे आज क्या असर पड़ेगा। और कुछ ही देर के बाद अभी मार्केट ओपन हो जाएगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि येस बैंक में हलचल क्या हो रही है। चलिए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले येस बैंक का जो अपडेट है वो हम लोग देखेंगे कि इस पे देखिए 28 तारीख को 29 अगस्त को ये अपडेट आई थी। यहाँ पे देखिए इस अपडेट की वजह से स्टॉक में करेक्शन आया था और स्टॉक अपने लोअर वैल्यू पे ट्रेड करता हम लोग को दिख रहा था, जो कि हमें चार्ट में भी दिखाई देगा। अभी मैं चार्ट पे लिए जाऊँगा। देखिए मूडीज़ काफ़ी बढ़िया रेटिंग करने वाली एजेंसी है और इन्होंने येस बैंक की रेटिंग को कम किया था, घटा घटा दिया था, जिसके वजह से इसमें तेज़ गिरावट आई थी उनतीस तारीख को। और इन्होंने जो टारगेट दिया था वो पचपन छप्पन का टारगेट दिया था, जो कि इसी में कहीं ना कहीं आपको नज़र आएगा। और ये उस दिन उनसठ रुपये पे ट्रेड कर रहा था। आप देखिए तेज़ गिरावट के साथ उनसठ रुपये पे ट्रेड कर रहा था। तो ये तो थी एक अपडेट जिसके वजह से इसमें नीचे का हम लोग का डाउन ट्रेंड देखने को मिला था। मैं आपको चार्ट में लिए चलता हूँ, फिर दिखाता हूँ कि जी देखिए यहाँ पे जब हम लोग यहाँ पे एक महीने का चार्ट लगाएंगे तब हमें समझ में आएगा कि उनतीस तारीख को क्या हुआ था। देखिए उनतीस अगस्त को ये था, सत्ताईस अगस्त चौंसठ रुपये पे था और देखिए उनतीस अगस्त को इन्होंने इस स्टॉक ने जो लो बनाया था वो संतावन रुपये का था। तो इन इनका जो स्टेटमेंट आया था जिसके वजह से जिसके वजह से इस स्टॉक में करेक्शन आया था। और करेक्शन के बाद हम लोग देख रहे हैं कि स्टॉक थोड़ा थोड़ा धीमे धीमे करके ऊपर की ओर जा रहा और लगभग सिक्सटी थ्री के आसपास में ट्रेड कर रहा।
और अभी जो दो अपडेट कल निकल के आई है, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी येस बैंक के लिए, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है। तो चलिए वो दोनों अपडेट को कवर करते हैं, फिर स्टॉक का आगे की जो चाल होगी उसके बारे में एक डिस्कशन होगा। देखिए एक अपडेट जो ग्यारह तारीख दस तारीख को आया हुआ है, यहाँ पे देखिए दस सितंबर को ये अपडेट आया हुआ है। और इसमें जो येस बैंक के सीईओ है नवनीत गिल सर, उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया है और स्टेटमेंट की वीडियो काफ़ी मौजूद है यूट्यूब में और इसके बारे में पूरी डिटेल्स दी है। तो बहुत सारे लोग इनके बारे में अभी इस अपडेट के बारे में भली भांति इस चीज़ को जान रहे हैं, लेकिन कुछ लोग हो सकता है इससे भी वाकिफ़ नहीं है। तो मैं शॉर्ट में बता देना चाहता हूँ कि नवनीत गिल सर ने एक डील की पुष्टि की है, लेकिन इस डील को किसके साथ कंप्लीट किया जा रहा है वो इन्होंने क्लियर नहीं किया है। लेकिन इतना बताया है कि स्टेक का जो इन्होंने स्टेक को majority stake to global technology company to help to boost its capital, मतलब जो डील हुई है वो स्टेक को सेल करने की डील है और वो जो लेंगे वो है ग्लोबल टेक्नोलॉजी कंपनी, लेकिन कंपनी का नाम इन्होंने नहीं कहा है। देखिए यहाँ पे, और ये जब इंटरव्यू पे बात हो रही थी तो इन्होंने क्लियरली कहा है कि हम लोग काफ़ी क्लोज है इस डील से, मतलब लगभग डील कंप्लीट हो ही गई है, लेकिन अभी आ, पूरी हंड्रेड परसेंट नहीं, नाइन्टी परसेंट आप मान के चल सकते हैं। गिल का जो पर, जो डील की परसेंटेज है वो टेन परसेंट है इनिशियली, और उसके बाद आगे धीरे धीरे करके इसमें और भी आगे डील को बढ़ाया जाएगा। और वो डील कब तक फाइनल होगी इसमें यहाँ पे देखिए दिया हुआ है, the board has given given fourth largest private lenders to go ahead to raise the more capital growth. The Yes Bank approval to raise 1.3 billion, ठीक है, but aims to bring an additional 1 billion और 1.2 via preferential allotments, ठीक है। आगे जाके ये डील और भी बढ़ सकती है। तो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है येस बैंक के लिए और येस बैंक के शेयर होल्डर्स के लिए। लेकिन इसके बाद जो मैं अपडेट लेके आ रहा हूँ वो हो सकता है इसके लिए काफ़ी अच्छा ना हो, तो बने रहे, उस अपडेट को भी हम लोग कवर करते हैं। देखिए ये जो अपडेट मैं लेके आ रहा हूँ इस पर आपको यूट्यूब में कोई भी वीडियोस नहीं, ये भी कल ही आया हुआ है और ये अपडेट कल ही आया हुआ है। देखिए पेटीएम के मालिक विजय शंकर शर्मा येस बैंक में खरीद सकते बड़ी हिस्सेदारी, 2000 करोड़ करेगी खर्च, ठीक है ना। तो तो ये एक अपडेट जो आया है, ये एक्चुअली में यस बैंक के जो पहले राणा कपूर जी थे, इन्होंने ऐसी बात कही है जिसके वजह से पेटीएम पहले से भी इस पे इंटरेस्टेड थी। लेकिन देखिए यहाँ पे क्या हुआ, ई वॉलेट सर्विस देने वाली कंपनी पेटीएम के founder Vijay Shankar private bank Yes Bank में बड़, बड़ी हिस्सेदारी खरीदने की तैयारी में है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक यस बैंक के फाउंडर राणा कपूर अपनी और फैमिली की 9.64 परसेंट हिस्सेदारी को 2000 करोड़ रुपए में बेच सकता है। आपको बता दें कि राणा कपूर ने अपने चचेरे भाई दिवंगत अशोक कपूर के साथ मिलकर बैंक की स्थापना की थी। सोच लीजिए, ये एक्चुअली में राणा कपूर जी यस बैंक के बहुत ही बड़े, मतलब आप जानकार मान सकते हैं, यस बैंक को इस ऊंचाई तक पहुंचाया इन्होंने और इनको भली भांति पता है यस बैंक के बारे में। और एक साल पहले ही ये स्टेटमेंट दे रहे थे कि यस बैंक का एक एक भी स्टेक हम लोग हम लोग अपना जो स्टेक है वो नहीं बेचेंगे। लेकिन यहाँ पे देखिए कल ही ये बात निकल के आई है मीडिया के तरफ से और इन्होंने इसी को क्लियर किया है कि हम लोग अपनी हिस्सेदारी पेटीएम को बेच सकते हैं। प्रमोटर्स के इन दोनों समूहों की बैंक में कुल मिलाकर कितना हिस्सेदारी है, बीस परसेंट की हिस्सेदारी है। इसमें अशोक कपूर और यहाँ पे देखिए अशोक कपूर की छब्बीस ग्यारह आतंकी हमले में ट्राइडेंट होटल में मौत हो गई थी। सोचिए, जिसके बाद राणा कपूर और अशोक कपूर के उत्तराधिकारी के बीच विवाद शुरू हो गया था। प्रमोटर्स ने इन समूहों की बैंक में कुल मिलाकर हिस्सेदारी इतनी है, सोच लीजिए। ये अभी है भी नहीं, इनके जो डिपेंडेंट है उनको लेके ये बताया जा रहा है कि 20 परसेंट की हिस्सेदारी है। देखिए इस साल की शुरुआत में राणा कपूर ने दिया था इस्तीफा। राणा कपूर लंबे समय के बाद यस बैंक के नेतृत्व में 31 जनवरी 2019 को प्रबंधन और मुख्य कार्य अधिकारी के पद से हटा दिए गए। रिजर्व बैंक आरबीआई के तरफ से जो ये सितंबर 2018 में राणा कपूर के 31 जनवरी तक यह पद छोड़ने का निर्देश दिया था, क्योंकि इनका टाइम कंप्लीट हो गया था, एक्सटेंड मांगा जा रहा था, लेकिन आरबीआई के तरफ से एक्सटेंड नहीं मिला। देखिए विजय शंकर शर्मा खरीद सकते हैं हिस्सेदारी। देखिए पेटीएम जो है ये विजय शंकर 1800 और 2000 करोड़ रुपए में नौ फीसदी की हिस्सेदारी ये किन की है ना, राणा कपूर और उनके फैमिली की हिस्सेदारी है। ठीक है, साठ फीसदी रिलायंस निप्पॉन एसेट मैनेजमेंट के पास गिरवी रखे। ये रिलायंस निप्पॉन के पास साठ परसेंट की हिस्सेदारी गिरवी है, इसमें नाइन परसेंट की जो स्टेक है इनका, इसमें से साठ परसेंट निप्पॉन के पास गिरवी रखा हुआ राणा कपूर का।
और यहाँ पे अगर बात करेंगे, देखिए एक सालों में यस बैंक में क्या हुआ, तो ज़ोरदार तेज़ी यहाँ पे क्या हुआ, इस खबर के बाद यस बैंक के शेयर में ज़ोरदार तेज़ी देखने को मिली है। मंगलवार के सत्र में यस बैंक को शेयर में पाँच फीसदी की बढ़ोतरी हुई है, ठीक है। हालांकि पिछले पाँच महीने में शेयर में अस्सी फीसदी की गिरावट। अप्रैल की शुरुआत में यस बैंक के शेयर के भाव में दो सौ पचहत्तर रुपये था, जो आज तिरसठ रुपये हो गया। तो देखिए यस बैंक फंडामेंटली एकदम एकदम बेहतरीन स्टॉक है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन देखिए यही मैं कहता हूँ कि न्यूज़ का जो इम्पैक्ट है ना, वो मार्केट किस हिसाब से लेगी ये आपको भी पता नहीं है, हमें भी पता नहीं है। वो बड़े-बड़े इन्वेस्टर और बड़े-बड़े जो फर्म्स इस पे पैसा लगा के रखें वो कैसे रिएक्ट कर रहे हैं, क्या इससे अपना जो स्टेक है, जो, जो भी शेयर्स इन्होंने बाई करके रखा वो बेच के बाहर निकल रहे हैं या फिर इन पे स्टेक बढ़ा रहे हैं, ये देखना काफ़ी ज़रूरी होता है। क्योंकि जब उनका हलचल होता है तब प्राइस पे बहुत ज़्यादा अप डाउन देखने को मिलता है। हमारे और आपके जैसे छोटे इन्वेस्टर्स कितना पैसा लगाए होंगे और आपके सेल करने से या मेरे बाई करने से स्टॉक पे क्या हो सकता, कुछ नहीं। तो यही मैं कहना चाहता हूँ कि आज इस पे क्या हो रहा है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। आज मार्केट खुलने दीजिए और इस स्टॉक पे देखिए एक गैप अप या गैप डाउन होता है क्या, तो ये इम्पैक्ट हमें आज के ट्रेडिंग के बाद समझ में आएगा। और जैसे ही ये ट्रेडिंग ख़त्म होती है और शाम तक अगर कोई न्यूज़ निकल के आती है तो मैं आपको ज़रूर अपने चैनल पे वीडियो के माध्यम से ये अपडेट ज़रूर पहुंचाऊंगा। देखिए बैंक का मुनाफा साठ फीसदी गिरा। पिछले साल यस बैंक का मुनाफा चार हज़ार दो सौ करोड़ के रुपये के पास था, ये गिरकर एक हज़ार सात सौ करोड़ रुपये आ गया है। वहीं इस दौरान बैंक की आमदनी बढ़ी है, ठीक है। देखिए आमदनी बढ़ी है, यह पच्चीस हज़ार करोड़ लगभग लगभग पच्चीस हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपये से बढ़कर चौंतीस हज़ार करोड़ रुपये हो गई। तो बैंक का जो फंडामेंटल्स है वो किसी भी फाइनेंशियल कंडीशंस भी बहुत ही तगड़ा है बैंक का, ये तो मैं हमेशा कहता हूँ। और अभी रवनीत गिल सर जो आए हैं ये भी काफ़ी एक्सपर्ट हैं इस इस जिस पोस्ट के लिए उन्हें दिया गया है बैंक में। तो देखिए वो भी अपने तरीके से काम कर रहे हैं। एक बड़ा डील जिसके वजह से कैपिटल एक्सपेंडिचर्स होगा, जैसे स्टॉक सेल्स होंगे, और ये सेल्स की डील अभी ये कंप्लीट नहीं करना चाहते क्योंकि स्टॉक का प्राइस काफ़ी गिरा हुआ है, तो अभी भी जो भी डील होगी उसमें प्राइस इनको कम मिलेगा। तो अभी थोड़ी-थोड़ी डील के बारे में बात कर रहे हैं। आपने देखा ही है कि दस परसेंट की अभी जो डील हो रही है ग्लोबल टेक्नोलॉजी के साथ वो दस परसेंट की है और बाद में इन्होंने बढ़ाने की बात की है। तो ये बाद में इसलिए की, की कहे हैं कि हो सकता है मार्केट में इसका इम्पैक्ट अच्छा जाए और शेयर की प्राइस की बढ़ोतरी हम लोग को देखने मिली, तो डील का पैसा भी बढ़ेगा, जाहिर सा बात है। तो यही दो बातें थी, तीन बातें, तीनों बातें काफ़ी इंपॉर्टेंट रखती है इस बैंक के लिए। आज मार्केट खुलने दीजिए, मार्केट कैसा रिएक्ट करती है इसे देखना काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा और उसके बाद इस शेयर पे ट्रेडिंग की जाएगी। एक्चुअली में ये अभी इतना लो वैल्यू पे मिल रहा है कि लोगों का मन एकदम लाजमी है कि लल, ललचा ही रहा होगा कि इस स्टॉक को बाई कर ले। तो देखिए न्यूज़ बेस पे चल रही है, अभी कुछ भी हो सकता है, इसीलिए मैं तो यही सजेस्ट करूँगा कि अभी थोड़ी सी दूरी बना के रखें इस स्टॉक से। देखिए वीडियो काफ़ी लंबा हो गया, मैं इसकी अपडेट आज शाम को फिर से एक बार लेके आऊँगा। तो जो भी नए लोग इस पे हमारे चैनल पे विज़िट कर रहे हैं, मैं उनसे ज़रूर यही कहूँगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये जेन्युइन इन्फॉर्मेशन हमारा चैनल आप तक ज़रूर पहुंचाएगा और पहुंचाता ही है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। चलिए ठीक है, thank you, bye bye.